हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, मेरा नाम प्रेम पांडे है। Welcome back to another video from error correction and editing. अब यार मैच्योरिटी इस बात में है कि आपको ये पता होना चाहिए कि this is not the first video जो हम इस टॉपिक पर अपलोड कर रहे हैं। दसों वीडियो है error correction एंड एडिटिंग की जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और क्या चाहिए आपको प्रैक्टिस करने के लिए, जाओ फटाफट पढ़ो, प्रैक्टिस करो। कोई डाउट आता है कमेंट सेक्शन में पूछो। Let's come to this video. इसके कुछ दिन पहले मैंने एक और वीडियो डाली थी error correction एंड एडिटिंग के बारे में, इसी का सेकंड पार्ट है ये। और इस वीडियो में भी हम सभी तरीके के लेटेस्ट क्वेश्चंस error correction और एडिटिंग के, इनको कैसे सॉल्व करोगे, क्या Tricks होने चाहिए और किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, वो हम इस वीडियो में चेक कर रहे होंगे, साथ में सॉल्व कर रहे होंगे। थ्रू आउट द वीडियो बने रहो, अपने सीट की पेटी बांध लो क्योंकि आज हम कुछ बहुत ही मजेदार क्वेश्चंस करने वाले हैं। Let's start from question number 1। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1। देखो यार, सबसे पहला काम क्या होना चाहिए, error correction और एडिटिंग में गलती केवल 3 जगह हो सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, मिस मत करना मेरे दोस्त। गलती केवल 3 जगह हो सकती है। आपको पहले क्या चेक करना है, वर्ब का फॉर्म, कि कहीं सही वर्ब का फॉर्म लगा है कि नहीं, कहीं गलत फॉर्म ऑफ वर्ब तो नहीं लग गया, पहली चीज। दूसरी चीज आपको चेक करनी है कि क्या सब्जेक्ट और वर्ब एक दूसरे से एग्री कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। और तीसरी चीज आपको चेक करनी है कि क्या डिटर्मिनर्स सही लगा है या नहीं लगा है। भाई डिटर्मिनर्स के अंदर ही हमें आर्टिकल्स पढ़ाया जाता है, ए एन और द। ज्यादातर गलती ए और ए एन और द में ही होती है, ढूंढना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो गलती केवल इन 3 जगह मिलने वाली है अपन को। चलो अब पढ़े क्वेश्चन को, बिल्कुल पढ़ते हैं। क्या है question? The earth is the planet that we live on and it is a fifth largest planet. यहीं पर गड़बड़ी दिख रही है कुछ। It is a fifth largest, और आपको पता होना चाहिए लार्जेस्ट क्या है। पता लार्जेस्ट क्या है? ये एडजेक्टिव है, लार्ज, लार्जर, लार्जेस्ट। देखो यार, जब कभी भी सुपरलेटिव डिग्री आ जाए, जब कभी भी सुपरलेटिव डिग्री आ जाए, अब ये मत बोलना कि भैया सुपरलेटिव डिग्री क्या होता है, tall, taller, tallest, super superlative degree हो गया। और, अ, large, larger, largest, small, smaller, smallest, ये जो तीसरी वाली डिग्री है it is called superlative degree. और सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम ए का इस्तेमाल नहीं करते हैं। क्या लगाते हैं हम? हम ए की जगह पर लगाते हैं द। एक बहुत ही फेमस थॉट है, honesty is the best policy, होता है ना, तो बेस्ट हमारा सुपरलेटिव डिग्री है, इसलिए इसके पहले हमने द लगाया है। तो कभी भी सुपरलेटिव डिग्री आए इसके पहले और कोई आर्टिकल नहीं बल्कि द लगता है। समझ में आया? समझ में आ गया होगा। तो let's move to our next question, that is question number 2।
अगेन हम इसको पढ़ेंगे और देखने की कोशिश करेंगे गलती कहां है। Read the following lines from a sports journal and supply the error and correction in given format. अब ये लाइन पढ़िए और इसमें अगर कोई गलती है तो ढूंढिए, ठीक है। सबसे पहले हम चेक करेंगे कि क्या वर्ब की सही फॉर्म दी है या नहीं दी है। फुटबॉल इज, यहां पे तो सही है, is one of my favourite sports because it allows me to fully immersed myself in action on the field while creating a sense of togetherness among players and fans. देखो यार, एक तो ये वर्ब है यहां पर, दूसरा ये वर्ब है, ठीक है, और तीसरा वर्ब है क्रिएटिंग। देख लो कहीं गलत यूज हुआ है क्या, कोई गलत फॉर्म ऑफ वर्ब यूज हुआ है क्या? इसमें भी गलती नहीं है, इसमें भी गलती नहीं है, इसमें भी गलती नहीं है, तो गलती कहां हो सकती है मेरे दोस्त? एक और यहां पर ट्रिक काम आता है हमारा, तुमको जहां पर भी टू दिख जाए, क्या दिखे, टी ओ, टू दिख जाए, और टू के बाद अगर तुमको वर्ब दिखे, देखो टू के बाद या तो वर्ब आता है या तो कोई नाउन आता है, या तो वर्ब या तो नाउन। अगर नाउन आया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जहां पर वर्ब आया है, आप देख सकते हो यहां पर टू के बाद एक वर्ब आया है, है ना, लेकिन ये वर्ब थर्ड फॉर्म में है, दिख रहा है आपको, इमर्स्ड थर्ड फॉर्म में है। यही गलती है मेरे दोस्त, टू जहां पर भी इस्तेमाल होता है इसके बाद केवल एक ही फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होता है, दैट इज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो गलती क्या है? गलती है हमारा इमर्स्ड, इमर्स्ड हमारा एरर है और हमारा करेक्शन हो जाएगा immerse, first form immerse. Have you got it? तो दूसरा ट्रिक भी तुमको याद रहेगा कि जहां कहीं भी हम टू देखेंगे, टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, कोई और फॉर्म का इस्तेमाल नहीं होता। Are you getting my point? अगर ना समझ में आ रहा हो ना तो अब भी बोल दो, so that I can reply you on the comment section. समझ में रहे हो? Now we will move to our next question, that is question number 3. क्या बोल रहा है ध्यान से पढ़ते हैं और इसमें गलती ढूंढते हैं। Read the following excerpt from a article of our constitution, supply the error in given format. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक आर्टिकल है, इसी के बारे में कुछ दिया है और इसमें कुछ गलत भी दिया है। अब आपको क्या गलती है ये ढूंढनी है। आपको ये भी पता है कि सबसे पहली गलती हमें कहां ढूंढनी होती है, वर्ब में ढूंढनी होती है, है ना। आइए देखते हैं। Article 14 of the Indian Constitution guaranteed the right to equality to all citizens regardless of their gender. अब ये पूरा पढ़ने के बाद आपको क्या लग रहा है, कहां गलती हो सकती है? ध्यान से देखो, कोई वर्ब का फॉर्म, एक ही वर्ब यूज हुआ है इसमें, क्या ये सही है?
खुद से पूछो क्या ये सही है? गारंटीड यहां पर होना चाहिए। Article 14 of the Indian constitution जो अभी भी है, जो अभी भी है, उसके लिए पास्ट का वर्ब क्यों यूज करना, प्रेजेंट का वर्ब यूज करेंगे ना भाई साहब। सिंपली आर्टिकल 14 के अंदर देखो इसमें क्या लिखा है, article 14 of the Indian constitution guaranteed, guarantee करता था, अब गारंटी नहीं करता, ऐसा है क्या भाई? आर्टिकल 14 अभी भी कॉन्स्टिट्यूशन में है और अभी भी वो गारंटी करता है किस बात का? Right to equality to all citizens, है ना। तो ये गारंटीड लिखा है, मतलब पहले गारंटी करता था, अब नहीं करता, तो ये तो गलत हो गया। क्या होना चाहिए? प्रेजेंट का फॉर्म यूज करो कि अभी भी गारंटी करता है, करता है, करता है, यानी वो आपकी फर्स्ट फॉर्म यूज करनी पड़ेगी। गारंटीड, यहां पर हमारा गलत वर्ड क्या हो गया? गारंटीड, ठीक है, और सही क्या हो जाएगा? गारंटीज। समझ रहे हो यार, बहुत ही सिंपल सा रूल है हमारा, वर्ब, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट और डिटरमिनर्स, इन्हीं तीनों में गलती ढूंढनी है। हम फटाफट इन्हीं तीनों को चेक कर रहे हैं और अपना आंसर निकाल रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही तुम्हें भी एग्जाम में जाकर करना है मेरे दोस्त। Let's move to our next question, that is question number 4। Again इसमें पढ़ते हैं, कह रहा है कि read the following lines about Shivaji Raje and choose the correct option. देखो यार, अ, शिवाजी राजे आपको पता है कितने फेमस पर्सनालिटी है, उनके बारे में कुछ दिया गया है। अब देखो कि क्या गलत है इस पूरे सेंटेंस में, ध्यान से पढ़ते हैं कि he converted this threat into opportunity by building naval force. यहां तक कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि कन्वर्टेड इसलिए यूज हुआ है क्योंकि ये पास्ट की बात है, शिवाजी राजे अब नहीं है, है ना, तो यहां तक तो बिल्कुल सही है। He converted this threat into opportunity by building naval force and forts along coast line who helped him to win over strong army of Mughals. अब देखो सबसे पहले वर्ब चेक करेंगे, क्या वर्ब तो गलत नहीं है, कन्वर्टेड और हेल्प्ड दोनों सही है, कोई दिक्कत नहीं है। सब्जेक्ट और वर्ब हमारे एग्री कर रहे हैं कि नहीं, ही और कन्वर्टेड एग्री कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बचता है अब हमारा डिटरमाइनर्स, तो एक डिटरमाइनर्स यहां पर यूज हुआ है, एक डिटरमाइनर यूज यहां पर हुआ है, बस एक दो डिटरमाइनर्स यूज हुए हैं। ये वाला तो गलत दिख नहीं रहा है क्योंकि इसका मतलब है ही कन्वर्टेड दिस थ्रेट, इस, इस खतरे को इसने कन्वर्ट किया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब बचा हु हेल्प्ड, हु में दिक्कत है कहीं ना कहीं तो है भाई साहब। फिर से पढ़ते हैं, देखते हैं क्या आता है दिमाग में। He converted this threat into opportunity by building naval force and forts along coast line who helped. अच्छा एक बात बताओ, पहले ये पता लगाओ इसमें हेल्प किसने किया है, हेल्प किसने किया है। हेल्प जब नेवल फोर्स और ये जो किले हैं जब ये बने तो इन चीजों ने हेल्प किया। यहां पर यूज हुआ है हु, हु लिविंग बीइंग के लिए यूज होता है, ना कि नेवल फोर्स जो कि नॉन लिविंग है, फोर्ट जो कि किला नॉन लिविंग है। नॉन लिविंग के लिए हम क्या यूज करते हैं, विच लगाते हैं, विच लगाते हैं या हम दैट लगाते हैं, है ना। तो सिंपली देखते हैं क्या यहां पर कौन सा ऑप्शन सही है। कन्वर्टेड का कन्वर्ट्स कर सकते हैं क्या, नहीं, ये गलत है। दिस का दैट कर सकते हैं क्या, नहीं। अलोंग का अंडर कर सकते हैं, नहीं। हु का दैट कर सकते हैं, बिल्कुल सही। हमारा डी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है कि भैया यहां पर हु जो है वो गलत इस्तेमाल हुआ है, इसकी जगह हम विच लिखेंगे या दैट लिखेंगे। जब कभी भी नॉन लिविंग थिंग्स की बात हो तो विच या दैट, और अगर यहां पर कोई इंसान होता जिसने इनका हेल्प किया होता तो हु लिखते हैं हम, क्योंकि हु इंसानों के लिए यूज होता है। Are you getting my point? समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। Now let's move to our next question, that is question number fifth. Again हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे और देखेंगे क्या गलती है, ठीक है। Another important issue that requires attention is the rise in violence between young people as youth are both victims and perpetrators of violence. अब आपको सबसे पहले वर्ब ढूंढना है, क्या वर्ब में गलती है क्या। Another important issue that requires attention is, कोई दिक्कत नहीं है भाई, इज प्रेजेंट में है, रिक्वायर्स भी प्रेजेंट में है, वर्ब में कोई दिक्कत नहीं है। क्या सब्जेक्ट और वर्ब में एग्री करने में कोई दिक्कत हो सकती है? यहां पर इशू इज सही है, इशू सब्जेक्ट है सिंगुलर, इज भी सिंगुलर है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात आती है डिटर्मिनर्स की गलती है। डिटर्मिनर्स कहां यूज हुआ है? एक तो द यूज हुआ है यहां पे, एक दैट यूज हुआ है यहां पे, और, और कहां यूज हुआ है, एक हुआ है बिटवीन, ठीक है, आप देख सकते हो, है ना। पहले देखते हैं दैट सही है कि नहीं। Another important issue that requires, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। Requires attention is the rise, is the rise in violence, ये भी सही है। बिटवीन यंग पीपल, देखो यार यही यहां पर गलती हो सकती है, बिटवीन यंग पीपल, बिटवीन दो लोगों के लिए यूज हो रहा है। अब यहां पर सभी यंग लोगों की बात करनी हुई तो हम बिटवीन नहीं क्या लगाएंगे, एमंग लगाएंगे, है ना। इतना तो पता होना चाहिए कि भाई दो लोगों के लिए बिटवीन, दो से ज्यादा लोगों के लिए एमंग लगाते हैं। तो यहां पे यंग पीपल के बारे में बात हो रही है, दो से ज्यादा लोग हैं, तो हम एरर वाले सेक्शन में लिखेंगे बिटवीन और करेक्शन वाले में लिखेंगे एमंग, जो कि हमारा सही आंसर है। Are you getting my point? समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, है ना। अच्छा कोई दिक्कत हो यार तुरंत कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अब भी वीडियो को देखते ही तुम कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो अगर कोई दिक्कत आ रही है तो, है ना। चलो दोबारा एक क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है कि read the given line and supply the correction by choosing the correct option. पहले सेंटेंस पढ़ते हैं। Today's situation necessitates demonstrate even what is right and good in order for these channels to gain the trust of masses. यार तो इस लाइन को दोबारा पढ़ते हैं क्योंकि थोड़े डिफिकल्ट वर्ड्स यूज हुए हैं। Today's situation necessitates Demonstrate even what is right and good in order for these channels to gain the trust of the masses. एक चीज तो क्लियर है, यही हमारा वर्ब है, है ना। एक चीज क्लियर है, ये हमारा वर्ब है। और आप देख रहे हो जब एक बार वर्ब यूज हो चुका है फिर ये दोबारा वर्ब क्यों यूज हुआ है, डेमोन्स्ट्रेट क्यों आया है भाई? जब एक वर्ब नेसेसिटेट्स आ गया है फिर डेमोन्स्ट्रेट क्यों आया है? यहीं पर काम आता है हमारा आज के दिन की तीसरी ट्रिक। क्या है? जब एक फॉर्म ऑफ वर्ब सेंटेंस में पहले यूज हो जाए तो जो दूसरा वर्ब होता है वो किसी और फॉर्म में नहीं बल्कि आईएनजी फॉर्म में होगा। तो ये डेमोन्स्ट्रेट क्या हो जाएगा? डेमोन्स्ट्रेटिंग बन जाएगा, तब ये पूरा सेंटेंस हमारा सही होगा। तो एरर वाले करेक्शन, एरर वाले सेंटेंस में क्या लिखोगे आप? आप लिखोगे डेमोन्स्ट्रेट, डेमोन्स्ट्रेट, ठीक है। अब इसको हमें सही करने के लिए इसको आईएनजी फॉर्म में बदलना पड़ेगा, यानी demonstrating. Are you getting my point? समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताई कि अगर सेंटेंस में कोई वर्ब पहले से ही दिया गया है, ठीक है, तो जो दूसरा वर्ब आएगा वो आईएनजी फॉर्म में रहेगा। Are you getting my point? देखो मैंने सिंपली कर दिया, डेमोन्स्ट्रेट को डेमोन्स्ट्रेटिंग कर दिया, ठीक है। समझ में आ रहा होगा मैं क्या कह रहा हूं, है ना। कोई दिक्कत हो तो बस कमेंट सेक्शन, है ना। चलो let's move to our next question, that is question number 7। Read the lines of the guidelines for GST registration and supply the error if needed. देखो यार एक लाइन दी है, अब इस लाइन में देखो क्या गलती है और गलती को ढूंढो। If Aadhaar authentication is chosen, अगर आधार ऑथेंटिकेशन आपने चूज किया है तो it may be completed before the application can be submitted. It may be गलत आ रहा है क्या? मे बी का मतलब आप कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहां पर इस सेंटेंस का मतलब तो कुछ और ही बन रहा है। क्या मतलब बन रहा है कि अगर आपने आधार का ऑथेंटिकेशन चुना है तो आपको एप्लीकेशन सबमिट करने के पहले पूरा कर लेना है प्रोसेस। एप्लीकेशन सबमिट करने के पहले आपको पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लेना, ये जरूरी है। यहां पर कोई मे की बात ही नहीं है। मे मतलब आप कर भी सकते हैं, आप नहीं भी कर सकते, यहां पर आपको करना ही है। अगर आपने आधार ऑथेंटिकेशन चूज किया है तो एप्लीकेशन सबमिट होने के पहले आपको इसको कंप्लीट करना है, ये जरूरी है। जरूरी के लिए हम मे नहीं लगाते बल्कि मस्ट लगाते हैं। समझ में आ रहा है मेरी बात? तो चूजन का चूज भी नहीं होगा, एच का आर भी नहीं होगा, बी का बीन भी नहीं होगा, मे की जगह क्या हो जाएगा? मस्ट। सो हमारा डी वाला ऑप्शन इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही है, है ना। अच्छा, अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। आइए देखते हैं इसमें क्या गलती है। Read the following lines and supply the error and correction wherever needed. ठीक है, क्या है line? India has a huge population of youth, समझ में आता है, who love movies And many of them loved to watch cartoons on their mobile phones और लैपटॉप्स। गलती हो गई भैया, आपको सबसे पहली गलती कहां ढूंढनी होती है? ऑब्वियसली वर्ब में ढूंढनी होती है। तो भाई इसमें वर्ब कहां कहां यूज हुआ है? देखो एक तो हैज है, ठीक है, मेन वर्ब यहां पर who love movies and many of them loved, यहां पर लव, यहां पर लव्ड, गड़बड़ है क्या? यहां पर लव, यहां पर लव्ड, जी हां गड़बड़ है मेरे दोस्त। क्यों? क्योंकि देखो यार एक ट्रिक मैंने पिछली वीडियो में भी बताई थी कि अगर दो वर्ब और दोनों एंड से जुड़े हैं, love movies and many of them loved, ये दोनों एंड से जुड़े हैं तो दोनों का फॉर्म बिल्कुल सेम होना चाहिए। अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में होनी चाहिए। तो ये वाला लव्ड काट कर करेक्शन वाले में तुम क्या लिख दोगे? लव लिख दोगे। मैंने बताया था एंड वो तराजू है जो दोनों तरफ इक्वल फॉर्म ऑफ वर्ब को लेता है, समझ गए? अगर यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो इस तरफ भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इधर वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो इस तरफ भी वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो इस तरीके से error correction के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में हमने करे एंड आई होप कि आपको इन क्वेश्चंस को कर कर थोड़ा सा जो दिमाग है ना वो ब्रॉड हुआ होगा। ऐसे ही और क्वेश्चन चाहिए यार तो कमेंट बॉक्स में बता देना। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक ख्याल रखो अपना, अपनों का। Bye bye, love you all, जय हिंद यार।